आज हम बनाएँगे गेहूं के आटे और मूंग दाल से ये बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी नाश्ता। आप इसे आटा मूंग दाल की papdi भी कह सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है फ्रेंड्स। अगर आपका कुछ कुरकुरा खाने का मन हो तो आप इसे बहुत ही कम टाइम में बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे सफ़र में भी लेकर जा सकते हैं या फिर आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए इस क्रिस्पी मूंग दाल papdi को बनाना शुरू करते हैं। आज का क्रिस्पी नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक चौथाई कप धुली हुई मूंग की दाल ली है, इसे हमने बाउल में डाल लिया है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और दाल को हल्के हाथों से रब करते हुए धो लेंगे। दो तीन बार हमें दाल को साफ पानी से धोना है। इसके बाद मैंने इसके अंदर एक कप गर्म पानी डाल दिया है और दाल को दो तीन घंटे के लिए सोक होने के लिए रख देंगे ताकि दाल जल्दी से फूल जाए। अगर आपके पास टाइम है तो आप दाल को सिंपल पानी में भी भीगने के लिए रख सकते हैं। तो आपको दाल को तीन से चार घंटे के लिए सोक होने के लिए रखना होगा। तो हमने गर्म पानी में दाल को भिगो कर रखा था। दो घंटे में ही दाल बहुत बढ़िया सा फूल जाती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अब हम दाल को तोड़कर चेक करके देखेंगे कि ये दाल अच्छे से सॉफ्ट हुई है या नहीं। तो देखिए, अगर हम इसे नाखून से तोड़ते हैं तो दाल आसानी से टूट रही है, यानी कि दाल बढ़िया सा फूल चुकी है। अब हम दाल के अंदर जितना भी पानी है वो सारा पानी निकाल देंगे और दाल को एक छलनी में डाल लेंगे। तो देखिए, दाल को मैंने एक छलनी में डाल लिया है और इसमें जितना भी पानी था वो सारा पानी हमने निकाल दिया है। अब यहाँ पर हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है। आटे को हमने पहले से छान कर लिया है। दोस्तों, अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी मीडियम साइज़ की कटोरी से नाप कर भी चीज़ें ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो स्वाद के अनुसार भी इसमें नमक डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच दरदरी कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे और इसके बाद आधा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे, आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच सफ़ेद तिल लिए हैं, ये भी हम इसमें डाल देंगे। इसमें तिल डालने से नाश्ता देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी क्रंची भी बनता है। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कसूरी मेथी को आप हल्का सा तवे पर रोस्ट कर लीजिए, उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए। अब यहाँ पर मैंने थोड़े से कड़ी पत्ता लिए हैं, कड़ी पत्ता को मैंने बारीक काट कर इसमें डाल दिया है। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले आटे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसके बाद हम इसमें मूंग की दाल ऐड करेंगे, जो दाल हमने भिगो कर रखी थी। दाल का हमने सारा पानी निकाल दिया था। सारा पानी निकालने के बाद आप दाल को आटे में डाल दीजिए। और इसके बाद मैंने मोयन के लिए इसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड किया है। आप चाहें तो तेल की जगह पे यहाँ पर घी भी डाल सकते हैं। घी को आप मेल्ट करके यहाँ पर डाल दीजिए। अब हम सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि आटे में मोयन अच्छे से लग जाए। दोस्तों, इसमें तेल डालने से नाश्ता काफ़ी ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनता है। अब हम इसकी मुट्ठी बांध कर देखेंगे। अगर ये मुट्ठी बंध रही है, इसका मतलब हमने इसमें सही मोयन डाल दिया है।
अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। mathri के लिए जो आटा हम लगाते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइट होता है फ्रेंड्स, उससे हमें थोड़ा सा इसे कम रखना है, यानी कि मीडियम टाइट आटा हमें यहाँ पर लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए आटा लगकर तैयार हो चुका है और हमने थोड़ा सा टाइट आटा ही लगाकर तैयार किया है। अब हम आटे को ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे ताकि आटा बढ़िया सा फूल कर सेट हो जाए। इसके बाद हम इसका nashta बनाकर तैयार करेंगे। आटे को रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं। एक बार हम इसे मसल कर चिकना कर लेते हैं, यानी कि थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेते हैं। जब हम इसे ढक कर रखते हैं तो आटा सॉफ्ट हो जाता है फ्रेंड्स। इसके बाद हम आटे का थोड़ा थोड़ा पोर्शन इस तरह से लेकर इसकी छोटी छोटी सी लोइयां बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसे इस तरह से छोटी छोटी लोइयां बनाकर बना सकते हैं, या फिर मैं आपको एक और तरीका भी बताऊंगी फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से आप चाहें तो छोटी लोई बना लीजिए और इसके बाद बस आपको इसे बेलना है। हमें जिस तरह से papdi का साइज़ होता है बस इसे उतना ही रखना है और हमें इसे थोड़ा सा पतला ही बेलना है फ्रेंड्स। पतली papdi जब आप बनाएंगे ना तो वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। जब आप उसे फ्राई कर लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा खस्ता बनती है। तो देखिए मैंने इसे पतली पूरी की तरह बेल लिया है। आप चाहें तो इस तरह से बनाकर इन्हें रख सकते हैं प्लेट में, और या फिर आप इसकी बड़ी सी लोई इस तरह से बना लीजिए और बस इसे बेल लीजिए और इसकी बड़ी सी पतली सी रोटी बनाकर तैयार कर लीजिए। अगर आप इसे इस तरह से बनाना चाहते हैं तो इस तरह बनाने से आपका टाइम भी बच जाएगा फ्रेंड्स और nashta जल्दी तैयार हो जाएगा। तो हमने इसकी पतली सी रोटी बेल ली है और इसके बाद हम एक स्टील के गिलास के साथ इसे इस तरह से कटिंग कर लेंगे। जब आप इसे इस तरह से बनाएंगे फ्रेंड्स तो आपकी पाँच papdi एक साथ बन जाएगी और nashta बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। और जो एक्स्ट्रा आटा है उसे आप इस तरह से हटा दीजिए और बाद में बेलकर भी उनकी इस तरह से छोटी-छोटी सी पूरियां बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर तेल जो हमें गर्म करना है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्के गर्म तेल में ही हमें इन्हें फ्राई करना है। हल्के गर्म तेल में जब ये nashta फ्राई होगा फ्रेंड्स तो ये बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। अगर आप इसे तेज़ फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो इसमें कलर बहुत जल्दी आ जाएगा और ये उतना क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसलिए हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई कर रहे हैं। मैंने गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो किया हुआ है। जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाती हैं उसके बाद हम इन्हें इस तरह से पलट देंगे ताकि ये दोनों तरफ से बढ़िया सा क्रिस्पी हो जाए। और इनको फ्राई होने के लिए फ्रेंड्स ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही कम टाइम में ये फ्राई हो जाती हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पतला हमने इनको बेला था। नाश्ते का कलर हमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, यानी कि बहुत ज़्यादा हमें इन्हें ब्राउन होने तक फ्राई नहीं करना है फ्रेंड्स। जैसे ये क्रिस्पी हो जाते हैं ना तो तेल में झाग बिल्कुल कम हो जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं। और बस इसके बाद हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे क्योंकि हमें इनका कलर डार्क नहीं करना है। सारी papdi को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखना है फ्रेंड्स, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो अभी हमने इसका एक बैच ही फ्राई किया था, इसके बाद जो बाकी की बची हुई papdi है उसे भी हम फ्राई कर लेंगे। गेहूं के आटे से क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है फ्रेंड्स, और इसको बनाने के लिए आपको बाहर से कुछ भी लेकर नहीं आना है, घर में पड़ी हुई चीज़ों से ही आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार हुआ है। आप चाहें तो इसे स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भरकर स्टोर कर लीजिए। दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है फ्रेंड्स। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.